नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ का पोस्टमार्टम आज किया जाएगा। दोनों के शवों को स्वरूप रानी अस्पताल लाया जा चुका है, जहां पांच डॉक्टरों का पैनल अतीक और उसके भाई का पोस्टमार्टम करेगा। पोस्टमार्टम की वीडियोग्राफी भी कराई जाएगी। एहतियात के तौर पर कुछ इलाकों में इंटरनेट भी बंद किया गया है। अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की शनिवार रात को हमलावरों ने उस समय गोली मारकर हत्या कर दी जब दोनों को मेडिकल कॉलेज पुलिस ले जा रही थी। प्रयागराज को सुरक्षा के लिहाज से चौदह सेक्टरों में बांटा गया है। हर सेक्टर में आईपीएस अधिकारी को तैनात किया है। थोड़ी देर में यूपी डीजीपी भी प्रयागराज पहुंचेंगे। वहीं घटनास्थल से फॉरेंसिक टीम ने सबूत भी जुटा लिए हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घटना की उच्च स्तरीय जांच का आदेश देते हुए तीन सदस्यीय जांच आयोग के गठन के निर्देश दिए हैं। अतीक और अशरफ पर फायरिंग की घटना रात करीब दस बजे को हुई, जो कैमरे में दर्ज हो गई, क्योंकि मेडिकल जांच के लिए पुलिस द्वारा दोनों को अस्पताल ले जाते समय मीडियाकर्मी उनके साथ चल रहे थे। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति पर सवाल उठाया। अखिलेश यादव ने प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए ट्वीट किया, उत्तर प्रदेश में अपराध की पराकाष्ठा हो गई है और अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। जब पुलिस के सुरक्षा घेरे के बीच सरेआम गोलीबारी करके किसी की हत्या की जा सकती है तो आम जनता की सुरक्षा का क्या? इससे जनता के बीच भय का वातावरण बन रहा है। ऐसा लगता है कि कुछ लोग जानबूझकर ऐसा वातावरण बना रहे हैं। राष्ट्रीय लोक दल के अध्यक्ष व सांसद जयंत चौधरी ने भी अतीक और उसके भाई की हत्या की सनसनीखेज घटना को लेकर सरकार पर सवाल उठाया। उन्होंने ट्वीट किया, क्या ये लोकतंत्र में संभव है? उन्होंने हैशटैग जंगल राज लगाया। चौधरी ने एक वीडियो भी साझा किया जिसमें अतीक और अशरफ की हत्या का दृश्य है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।